ईरान की जनता ने अपने नए प्रेसिडेंट को चुन लिया है और उनका नाम है ebrahim raisi. इनके बारे में एक बात जान लेना बहुत जरूरी है कि ये ईरान के ऐसे पहले प्रेसिडेंट हैं जो कि प्रेसिडेंट बनने के पहले ही यूएस का सैंक्शन झेल रहे हैं। तो ऐसा आखिर इन्होंने क्या कर दिया है कि प्रेसिडेंट बनने के पहले ही इन्हें यूएस की तरफ से सैंक्शन झेलना पड़ रहा है, और क्यों इनको ऐसे शब्दों से नवाजा जा रहा है, हार्ड लाइनर। इनको कहा जाता है अल्ट्रा राइट विंगर। इस तरह के शब्दों से नवाजने के पीछे क्या वजह है, क्या इनका बैकग्राउंड है और इसका क्या प्रभाव पड़ेगा दुनिया पर? तो ये आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से और पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिए। Hello everyone and welcome to Vaids ICS। मेरा नाम है प्रशांत और आज के वीडियो में हम देखने जा रहे हैं ईरान के नए प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बारे में। ईरान की जनता ने अपने नए प्रेसिडेंट को चुन लिया है और उनका नाम है ebrahim raisi. अभी के ईरान के वर्तमान प्रेसिडेंट हसन रूहानी, जिनका कार्यकाल 2021 में ही समाप्त होगा, उसके बाद इस टर्म को कंटिन्यू करेंगे 2021 से 2026 तक ebrahim raisi. तो देखिए, ईरान ने अभी-अभी अपने थर्टींथ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन कंप्लीट किए और इसमें जीत तय मानी जा रही थी कि ebrahim raisi यही यहाँ के प्रेसिडेंट होंगे, क्योंकि इनके ऊपर बैकिंग थी, इनके ऊपर हाथ था वहां के सुप्रीम लीडर अयातुल्ला खामेनेई जी का। अयातुल्ला खामेनेई वहां के पॉलिटिकली सुप्रीम लीडर ही नहीं है, बल्कि वहां के मोस्ट पॉपुलर लीडर भी हैं। वहां की जनता में उनकी बहुत ही ज्यादा पैठ है। उन्होंने जिसके ऊपर अपना हाथ रख दिया उसका चुना जाना लगभग तय था। कि ईरान में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन कैसे होते हैं ये सब कुछ अभी हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन उसके पहले हम लोगों को ईरान के बारे में एक चीज समझनी होगी कि ईरान एक शियाइट मुस्लिम्स का नेशन है। कह सकते हैं, आप जानते होंगे कि दुनिया में इस्लाम लगभग दो धड़ों में बटा हुआ है, शिया और सुन्नी। तो शिया इस्लाम का दुनिया में जो सबसे बड़ा गढ़ है, it is Iran. दुनिया में शियाइज्म का लीडर भी अगर कोई है तो it is Iran. Iran की पॉपुलेशन में 90% से ज्यादा लोग शियाइट मुस्लिम हैं। ईरान की डेमोग्राफी को समझते हुए इसी नोट पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक बार नजर डाल लेते हैं ईरान के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर पर कि वहां पर जो सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण पॉलिटिकल अथॉरिटी होती है, it is of supreme leader, और ये इस वक्त हैं अयातुल्ला खामेनेई, ये जो कि 1989 से, जी हाँ 1989 से इस पोजीशन पर बैठे हुए हैं। और ईरान 1979 में जब वहां पर इस्लामिक रिवॉल्यूशन हुआ था, उसके बाद से अभी तक के ये सिर्फ दूसरे सुप्रीम लीडर हैं। कि ईरान का अगर हम लोगों को पॉलिटिकल सेटअप समझना हो तो हम लोगों को कुछ इन शब्दों से समझ सकते हैं। पहली चीज तो वो एक थियोक्रेटिक स्टेट है। Theocratic state is just opposite, opposite of a secular state. जैसे भारत, यूएसए सेक्युलर स्टेट्स हैं, पर ईरान एक सेक्युलर स्टेट ना होकर एक थियोक्रेटिक स्टेट है। मतलब इनके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में, इनके पॉलिटिकल सेटअप में religion plays a very important role. दूसरी चीज आप जानते होंगे कि कुछ देश पार्लियामेंट्री सिस्टम में चलते हैं, कुछ देश प्रेसिडेंशियल सिस्टम में चलते हैं। जैसे कि भारत पार्लियामेंट्री सिस्टम को फॉलो करता है, वहीं अगर हम लोग यूएसए की बात करें तो वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम को फॉलो करता है। लेकिन ईरान में ये दोनों ही सिस्टम्स हैं, इसीलिए इसको एक क्वासी प्रेसिडेंशियल या क्वासी पार्लियामेंट्री सिस्टम कहा जा सकता है। देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम क्या होता है? पार्लियामेंट्री सिस्टम ये होता है जहां पर एक पार्लियामेंट हो, पार्लियामेंट में बैठते हैं लेजिस्लेचर के मेंबर्स जिनको डायरेक्टली जनता चुनती है, अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से जनता चुनकर अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को यहां पर भेजती है और फिर ये अपने लीडर का चयन करते हैं जिनसे तय होता है कि यहां का जो पॉलिटिकल पावर है वो किसके हाथ में रहेगी। अगर पॉलिटिकली सबसे इंपॉर्टेंट पोजीशन जो head of state de facto होता है उसका चयन अगर पार्लियामेंट खुद करे तो इसको बोलते हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम। परंतु अगर de facto head of the state का चयन जनता डायरेक्टली करे तो इसको कहा जाता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम। जैसे कि यूएस में होता है, हेड ऑफ स्टेट लगभग डायरेक्टली अलग से यूएसए की जनता के द्वारा चुना जाता है, पार्लियामेंट वहां के प्रेसिडेंट को नहीं चुनती। जबकि भारत में जो de facto head of state prime minister होते हैं उनका चयन पार्लियामेंट करती है। ऐसा ही यूके में भी होता है। इसके अलावा हम लोगों ने फेडरल स्ट्रक्चर्स के बारे में देखा है कि जब देश बहुत बड़ा होता है तो वहां पर कई बार हम लोगों ने देखा है कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और उसके बाद बाकी के देश को कुछ यूनिट्स में डिवाइड कर दिया जाता है, जिससे कि कुछ पावर्स इनको भी डेलीगेट की जाएं और देश को चलाना आसान हो। तो इसको डिवीजन ऑफ पावर कहा जाता है। ऐसा कोई भी डिवीजन ऑफ पावर हमको ईरान में देखने को नहीं मिलता। ये एक यूनिटरी स्टेट है, जैसा कि हम लोगों को यूके में देखने को मिलता है। और जब हम लोगों ने कह ही दिया कि ये थियोक्रेटिक स्टेट है, तो थियोक्रेसी में हम बताया कि रिलीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो कौन सा religion? Shiaism, which is a part of Islam. तो इसको एक इस्लामिक रिपब्लिक कहते हैं। देखिए शिया और सुन्नी दोनों ही इस बात को क्लेम करते हैं कि the real Islam is followed by them, the real Islam is propagated by them. वो कहते हैं कि असली इस्लाम हम चला रहे हैं, सुन्नी कहते हैं कि असली इस्लाम हम चला रहे हैं। इसलिए ये यहाँ पर अपने नाम के आगे ये नहीं बोलते कि हम एक शिया इस्लामिक रिपब्लिक हैं, वो बोलते हैं कि शिया का मतलब ही है प्योर, तो हम ही हैं इस्लामिक रिपब्लिक। तो यहाँ पर एक नजर डालते हैं, देखिए कैसे वहां की जनता डायरेक्टली हर चार साल पे अपने प्रेसिडेंट को भी चुनती है और उसी के साथ में अपनी पार्लियामेंट को भी अलग से चुनती है। और पार्लियामेंट तय करती है कि कैबिनेट में कौन बैठेगा। कैबिनेट का चयन पार्लियामेंट का, पार्लियामेंट के अप्रूवल से होता है। इतना ही नहीं, जनता डायरेक्टली एक असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स को भी चुनती है। इसमें छियासी मेंबर होते हैं और इनका चयन हर आठ साल पर होता है। और ये असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स ये तय करती है कि अगला सुप्रीम लीडर कौन होगा। पर यहाँ पर ये जो मेंबर्स हैं जिनको डायरेक्टली जनता चुन रही है, उससे भी ज्यादा पावरफुल पोजीशंस पे वो लोग बैठे होते हैं जिनको इनडायरेक्टली सुप्रीम लीडर ने खुद तय किया होता है। इसका मतलब आप ये समझ जाइए कि अगले सुप्रीम लीडर कौन होगा इस बात को तय सुप्रीम लीडर खुद ही करते हैं, क्योंकि यहाँ पर जनता से आए हुए जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उनसे ज्यादा पावरफुल इसमें वो लोग होते हैं जिनको इनडायरेक्टली सुप्रीम लीडर ने भेजा होता है असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स में। इसके अलावा देखिए यहाँ पर जो प्रेसिडेंट के पास पावर्स होती हैं, जो पार्लियामेंट के पास पावर्स होती हैं, उनसे भी कहीं ज्यादा पावर्स हैं वो गार्जियन काउंसिल के पास होती है। गार्जियन काउंसिल समझ जाइए कि एक तरह से एक ऐसी काउंसिल है जिसको हेड सुप्रीम लीडर करते हैं, सुप्रीम लीडर ही सब कुछ तय करते हैं। कोई भी कानून, कोई भी एग्जीक्यूटिव डिसीजन गार्जियन काउंसिल के बिना वहां पर पास नहीं हो सकता। देखिए अगर गार्जियन काउंसिल का स्ट्रक्चर देखें तो उसमें कुल 12 मेंबर्स होते हैं, 6 को तो सुप्रीम लीडर खुद तय करते हैं, 6 जुडिशरी के द्वारा चुने जाते हैं और इन सभी का अप्रूवल फाइनली पार्लियामेंट से लिया जाता है। तो ये जो 6 जुडिशरी से चुने जाते हैं, जुडिशरी में भी बहुत हद तक हस्तक्षेप वहां के सुप्रीम लीडर का होता है। तो guardian council basically supreme leader की एक अथॉरिटेटिव बॉडी है। और उसके बाद आती है एक एक्सपीडियंसी काउंसिल। एक्सपीडियंसी काउंसिल आप इस तरह समझ जाइए कि सलाहकार परिषद जो कि सुप्रीम लीडर को सलाह देती है। प्रेसिडेंशियल रन के लिए कोई भी कैंडिडेट ऐसे ही नहीं खड़ा हो सकता। अगर वो अपनी पार्टी बनाकर वहां पे अपना कैंडिडेचर एक्सप्रेस करता भी है, उसको भी हटाने का, उसको ओवर रूल करने की पावर सुप्रीम लीडर के पास में है। तो आप इस तरह से समझ जाइए कि वहां पे डेमोक्रेसी है तो जनता अपना प्रेसिडेंट चुन तो सकती है, पर जो ऑप्शंस उसके सामने अवेलेबल होंगे वो सभी सुप्रीम लीडर ही तय करके भेजेंगे। सुप्रीम लीडर के पास से ही कुछ ऑप्शंस जनता को दिए जाएंगे। मान लीजिए कि सुप्रीम लीडर ने अपने सामने अपने पसंद के कुछ 4 कैंडिडेट जनता को चुन ली, जनता को चुनने के लिए सौंप दी और उन्होंने बोला कि इनमें से किसी एक को चुन लो। तो ये इस प्रकार की डेमोक्रेसी वहां पर फॉलो होती है। सुप्रीम लीडर ही वहां की मिलिट्री, वहां का रिलीजन, रिलीजियस अफेयर्स, वहां की जुडिशरी, वहां की मीडिया, इन सभी चीजों को कंट्रोल करते हैं। तो आप समझ जाइए कि जितने भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं वो सभी सुप्रीम लीडर ने अपने हाथ में रख रखे हैं। और ये जो प्रेसिडेंट होता है ऑब्वियसली ये हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव होता है। 4 इयर्स का, 4 इयर्स का इनका टर्म होता है और 2 कॉन्सेक्यूटिव टर्म ये रह सकते हैं। कि अभी मैं जिसकी बात कर रहा था वो ये रहा कि ये जो गार्जियन काउंसिल है, गार्जियन काउंसिल का मतलब हो गया सुप्रीम लीडर। तो यही तय करते हैं कि प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में खड़ा कौन हो सकता है। तो अब आपको ये बात तो समझ में आ गई कि Ebrahim Raisi जी नए प्रेसिडेंट वहां पर बनने जा रहे हैं, वो बन भी गए हैं लगभग। इसके ठीक पहले जो इलेक्शन हुआ था 2017 में, उसमें भी उन्होंने अपना कैंडिडेचर एक्सप्रेस किया था, पर उस बार वो सफल नहीं हो पाए थे। परंतु इस बार चूंकि उनके ऊपर पूरी तरह से हाथ था वहां के सुप्रीम लीडर का, इसलिए 2021 में उनकी जीत को तय माना जा रहा था। और इस बार अगर आप ईरान के इलेक्शन को फॉलो कर रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि 1979 में जब से वहां पे नया कॉन्स्टिट्यूशन और नया इस्लामिक रिवॉल्यूशन आया है, उसके बाद से सबसे कम वोटर टर्नआउट था, सबसे कम लोगों ने वोट देने के लिए इच्छा जाहिर की। और वो शायद इसीलिए क्योंकि उनको लग रहा था कि इस बार Ebrahim Raisi जी के सामने जो कंपटीशन उतारा गया है वो बहुत ही वीक है, तो लगभग तय था कि Ebrahim Raisi ही प्रेसिडेंट बनेंगे। इसी वजह से वोटर्स ने बढ़ चढ़कर हिस्सा नहीं लिया। तो अब हम लोग समझते हैं थोड़ा बहुत ebrahim raisi जी के बारे में। देखिए, इनकी जो जर्नी रही है वो धीरे धीरे करके ये बड़े हुए हैं। सबसे पहले 1980 में ये प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफ कराज बनाए गए थे। उसके बाद धीरे धीरे करके प्रोसिक्यूटर ऑफ तेहरान और first deputy to head of judiciary ये 2004 से 14 तक रह चुके हैं और उसके बाद ये प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफ ईरान बन गए 2014 से लेके 2016 के लिए। और 2019 में ये हेड ऑफ ईरान जुडिशरी, यानी कि जैसे कि इंडिया में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होता है, उस तरह से वैसी कोई पोजीशन पर पहुंच गए। लेकिन ये देखिए, जब से 2019 में ये वहां के चीफ जस्टिस के पोजीशन पर पहुंचे हैं, तब से ही उनके ऊपर, उनके नाम पर कंट्रोवर्सीज चल रही हैं। पूरी दुनिया भर में इस बात की खिलाफत हो रही है कि उनको वहां की जुडिशरी का हेड क्यों बनाया गया है, जबकि उनके ऊपर इतने आरोप लगे हैं 1988 के पॉलिटिकल प्रिजनर्स केस में। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने उन, उनके ऊपर बहुत आरोप लगाए हैं कि 1988-89 के आसपास जब कोल्ड वॉर अपने चरम पर थी, उसी वक्त because of US influence Iran के अंदर भी एक तख्ता पलट करने की कोशिश की जा रही थी। जैसे 1979 में एक तख्ता पलट हुआ था और एक नया पॉलिटिकल रिजीम ईरान में स्थापित हुई थी, इस्लामिक रिवॉल्यूशन हुआ था 1979 में। उसके बाद यूएस अपनी एक डिफीट महसूस कर रहा था, उसको पलटने की कोशिश कर रहा था। 1988-89 आते आते वहां पर जो इंटरनल रिबेलियन था वो अपने चरम पर था। का, उसके पहले अगर आप जानते होंगे 1979 के पहले तो ईरान में काफी हद तक वेस्टर्नाइजेशन को फैलाया जा रहा था वहां के शाह के द्वारा। तो वो पुरानी माइंडसेट के लोग ईरान में इस वक्त तक 1988 के आसपास तक भी मौजूद थे और वहां के जो सुप्रीम लीडर थे उस समय के और वहां की जो सरकार थी वो इस बात से बहुत खफा थी। उनको लगता था कि ऐसे लोगों को पहले हमको एलिमिनेट करना होगा अगर हम चाहते हैं अपने इस इस्लामिक रिवॉल्यूशन को जारी रखना और ये जो इस्लामिक स्टेट हम लोगों ने तैयार किया है इसको अगर कंटिन्यू रखना चाहते हैं, इसको लॉन्ग लिव बनाना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों से हमको छुटकारा पाना होगा जो लगातार इंटरनल रिबेलियन की कोशिश कर रहे हैं, लोगों में एक वेस्टर्नाइज्ड माइंडसेट भरने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को लेफ्टिस्ट बनाते जा रहे हैं। आप लेफ्ट विंग जो मानसिकता होती है उसको जानते होंगे कि ये लोग जो लेफ्ट मानसिकता होती है, ये जो आइडियोलॉजी है, ये रिलीजन को नहीं मानती। दिस इज अगेंस्ट रिलीजन। ये रिलीजन नहीं मानते, ये स्टेट नहीं मानते, ये एक क्लास स्ट्रगल की बात करते हैं। तो इस आइडियोलॉजी के काफी सारे लोग ईरान में मौजूद थे जो लोगों को ऐसा कहते थे कि ये रिलीजन आप लोगों को सिर्फ भ्रम में रखने के लिए बनाया गया है और इसलिए बनाया गया है जिससे कि अमीर अमीर बने रहें, गरीब गरीब बने रहें, कभी आप अपनी डिमांड्स ना रख पाएं, तो रिलीजन और स्टेट का नाम लेके आपको गुमराह किया जाता है। इस तरह की मानसिकता के काफी सारे लोग थे और ये एक बड़ी वजह थी कि ईरान इराक वॉर में ईरान कमजोर पड़ता हुआ नजर आ रहा था, क्योंकि उनको लगता था कि उनके देश के अंदर उनकी जनता से ही काफी सारे लोग उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो जनता का सपोर्ट नहीं मिल रहा। इसी सबको ध्यान में रखते हुए ईरान ने काफी सारे लोगों जो पॉलिटिकली गवर्नमेंट के अगेंस्ट थे उनको जेल में डाला, वो पॉलिटिकल प्रिजनर्स बनाए गए और फिर उनके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए एक थ्री जुडिशियल मेंबर कमीशन बनाया गया, जिसको एमनेस्टी इंटरनेशनल डेथ कमीशन कहता है। डेथ कमीशन क्यों कहता है? क्योंकि कहा जाता है कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते थे। उनसे पूछा जाता था कि आप इस्लाम को मानते हैं या नहीं मानते, क्या आप मानते हैं कि Prophet Muhammad is the last prophet, और क्या आप कुरान पढ़ते हैं। इस तरह के उनसे काफ़ी फंडामेंटलिस्ट क्वेश्चंस पूछे जाते थे। अगर उसका जवाब सेटिस्फैक्ट्री नहीं होता था, उनको ऐसा लगता था कि ये जो आदमी है ये लेफ्टिस्ट मानसिकता का है और रिलीजियस नहीं है, तो उनका एग्जीक्यूशन कर दिया जाता था। और ऐसी काफ़ी सारी बहुत बड़ी मात्रा में, इतनी संख्या जिसको कि गिना ही नहीं जा सकता, कहते हैं कि द नंबर्स, कहते हैं कि नंबर इज इन थाउजेंड्स, और ऐसे लोगों की एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की गई इस कमीशन के द्वारा। कि ऑफिशियली तो वहां पर 7000 पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे जो कि तेहरान के पास मौजूद एविन और गोहरदाश्त प्रिजन में बंद थे। उनको सितंबर 1988 में उन सभी का एग्जीक्यूशन कर दिया गया। लेकिन इसके अलावा भी काफी सारे लोग थे जो कि प्रिजन में भी नहीं आए पर रिकॉर्ड से गायब हो गए। और ऐसी बहुत सारी अनमार्क्ड मास ग्रेव्स ईरान में मौजूद हैं। तो ये जो थ्री मेंबर्ड डेथ कमीशन था उसमें तीन जजेस थे। उन तीन में से एक जज ईरान के होने वाले नए प्रेसिडेंट Ebrahim Raisi थे। इस तरह का बड़ा सीरियस आरोप Ebrahim Raisi जी के ऊपर लगता है, इसलिए ये इतने कंट्रोवर्शियल फिगर हैं। एक और चीज है, देखिए, अगर आप ईरान के मिलिट्री स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा बहुत जानते होंगे तो आप जानते होंगे कि ईरान में तीन तरह की आर्मी है। एक तो है Islamic Republic of Iran army, जिसको आर्तेश बोलते हैं, जैसे कि किसी भी देश की अपनी ऑफिशियल आर्मी होती है, जैसे कि इंडिया की इंडियन आर्मी, जैसे कि चाइना की पीएलए, उसी तरह से ईरान की ये मेन आर्मी है जो कि उनके बॉर्डर्स की रक्षा करती है। अगर ये ईरान है तो ईरान के बॉर्डर्स की रक्षा करने के लिए जो आर्मी है, दिस इज दैट. इसके अलावा एक है Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC, जो दुनिया भर में फैली हुई है और इनका काम है शियाइज्म की रक्षा करना। ये कोई ईरान की आर्मी ईरान का बॉर्डर को, को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं बनाई गई है, बल्कि ये शियाइज्म को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाई गई है। इसको इस्लामिक आर्मी कह सकते हैं। एंड इसके बाद तीसरी आर्मी है बासिज रेजिस्टेंस फोर्स। ये एक तरह की मॉरल पुलिस है जो कि पूरे देश भर में फैली हुई होती है। वो ये देखते हैं कि क्या वो जो 1988 में जिसकी वजह से एग्जीक्यूशंस करने पड़े थे वैसी मानसिकता के लोग और तो नहीं फैल रहे हैं, लोग रिलीजियस हैं कि नहीं हैं, लोग शियाइज्म में ठीक से बिलीव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जिसको कि यहाँ के लोग कहते हैं कि वही ट्रू इस्लाम है, तो जो अगर उसको फॉलो नहीं कर रहा तो उसको एग्जीक्यूट करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह की तीन तीन तरह की वहां पर आर्मी देखने को मिलती है या मिलिट्री स्ट्रक्चर है उनका। और ये जो तीनों ही आर्मीज हैं ये सुप्रीम लीडर के अंडर में होती हैं। सुप्रीम लीडर के पास भी ये जो सबसे उनकी कीमती आर्मी है वो आईआरजीसी ही है, यानी कि इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स, और उससे संबंध रखते हैं राइसी। जो 2020 की स्टार्टिंग में मिस्टर सुलेमानी जी की डेथ हुई थी इराक में, अमेरिका ने उनके ऊपर स्ट्राइक करके उनको मार दिया था। उनका भी संबंध आईआरजीसी से ही था, आईआरजीसी के हेड थे वो। और चूंकि वो आर्मी वहां के सुप्रीम लीडर के बहुत करीब है तो जो भी उससे जुड़ा हुआ बड़ा पदाधिकारी होता है वो वैसे भी सुप्रीम लीडर के बहुत नजदीक होता है। तो Raisi is one among them. कि एक और बात इनके लिए महत्वपूर्ण है, अगर आपने ध्यान से इस तस्वीर को देखा हो, ये तो वहां के सुप्रीम लीडर हैं मिस्टर अयातुल्लाह खामेनेई, ये वहां के अभी के प्रेसिडेंट हसन रूहानी, वहां के वाइस प्रेसिडेंट, वहां के स्पीकर ऑफ पार्लियामेंट और वहां के चीफ जस्टिस अभी जो हैं ebrahim raisi, अब यहीं वहां के नए प्रेसिडेंट बन जाएंगे। अगर आप इनकी ड्रेस को ध्यान से देखिए तो ये अयातुल्लाह खामेनेई, इन्होंने ब्लैक टर्बन पहन रखी है और ऐसी ही ब्लैक टर्बन पहन रखी है ebrahim raisi जी ने। इसके अलावा किसी ने भी ऐसी ब्लैक टर्बन नहीं पहन रखी है। ऐसा काला कपड़ा यहां पर देखिए ऊपर से, वो नहीं पहन रखा है, एक रोब पहन रखा है इन दोनों लोगों ने। इनके अलावा और कोई भी नहीं पहनता और कोई पहन भी नहीं सकता। वो इसलिए क्योंकि यहां पर यह ड्रेस पहनने की इजाजत सिर्फ उन्हीं को है जो कि सीधे प्रॉफिट मोहम्मद की लीनिएज से आता हो किसी ना किसी तरह से। और ऐसी लीनिएज को या तो अयातुल्लाह खामेनेई जी पूरा करते थे और या तो अब ebrahim raisi जी पूरा करते हैं। यही एक वजह है कि अब इनको यह भी कहा जा रहा है कि क्या ये होंगे ईरान के अगले सुप्रीम लीडर, क्योंकि 1988 में जब अयातुल्लाह खामेनेई जी ईरान के सुप्रीम लीडर बने उसके पहले दो टर्म तक वो वहां के प्रेसिडेंट रह चुके थे। तो क्या ebrahim raisi जी भी वही पाथ फॉलो कर रहे हैं, पहले प्रेसिडेंट और उसके बाद सुप्रीम लीडर? और देखिए ईरान में इस वक्त वहां की जनता का जबरदस्त सपोर्ट, एक लैंडस्लाइड विक्ट्री हुई है उनकी। तो जबरदस्त सपोर्ट ebrahim raisi जी को इसलिए भी देखने को मिला क्योंकि वहां की जनता का इस वक्त प्राइड हर्ट है। लगातार यूएस सैंक्शंस ईरान झेल रहा है। इसके अलावा वहां के जो आईआरजीसी के जो हेड थे मिस्टर सुलेमानी, उनकी जिस तरह से हत्या की गई, ईरान के लोगों का नेशनल प्राइड बुरी तरह से हर्ट हुआ है। इस वक्त वहां की जनता इसका बदला लेने के लिए आतुर है। तो वो चाहती है कि कोई एक ऐसा अल्ट्रा राइट विंग व्यक्ति उनके देश में आए जो कि उनके नेशनल प्राइड को रिस्टोर कर सके। आने वाले समय में क्या होगा, कैसे ईरान उस इवेंट का बदला लेगा या फिर बदला नहीं भी लेगा, उनके आने वाले समय में न्यूक्लियर पॉलिसी क्या होगी, उनके यूएस के साथ में रिलेशंस कैसे होंगे, जैसे मिडिल ईस्ट के जो इक्वेशंस हैं वो बदलते जा रहे हैं। उनका इसराइल के साथ में जो झगड़ा था काफी वर्षों पुराना, वो अब और भी ज्यादा बढ़ चढ़कर सामने आ रहा है। उसमें ऐसे एक हार्ड लाइनर एक्सट्रीमिस्ट व्यू रखने वाले प्रेसिडेंट क्या रोल प्ले करेंगे, ये सब भविष्य में देखने वाली बातें हैं।